ईडी की ओर से एक दो दिनों में vishnu agarwal की संपत्ति अस्थायी रूप से जब्त करने का आदेश जारी होगा। ईडी ने दस्तावेज में जालसाजी कर जमीन की खरीद बिक्री में शामिल रहने के आरोप में 31 जुलाई को उन्हें गिरफ्तार किया था। अब तक की जांच के दौरान अग्रवाल द्वारा सेना की सिरमटोली स्थित जमीन के अलावा नामकुम और चेशायर रोड होम की जमीन खरीदने की पुष्टि हो चुकी है। ईडी द्वारा इसके अलावा कुछ और संपत्ति भी जब्त करने की तैयारी है। दूसरी तरफ ईडी द्वारा दस्तावेज में जालसाजी कर जमीन की खरीद बिक्री के मामले में रांची के पूर्व उपायुक्त chhavi ranjan के खिलाफ दूसरा आरोप पत्र इसी सप्ताह दायर करने की भी तैयारी में है। यह आरोप पत्र vishnu agarwal को सिरमटोली स्थित सेना के कब्जे वाली पाँच दशमलव अठासी एकड़ जमीन, चेशायर होम रोड की एक एकड़ जमीन और नामकुम की साढ़े नौ एकड़ जमीन खरीदने में गलत तरीके से मदद करने के आरोप में दायर किया जाएगा। इसमें कुल बारह अभियुक्तों को शामिल किए जाने की संभावना है। chhavi ranjan के खिलाफ इससे पहले बरियातू स्थित सेना के कब्जे वाली जमीन की खरीद बिक्री के मामले में आरोप पत्र दायर किया जा चुका है। vishnu agarwal द्वारा जमीन खरीद के मामले में ईडी द्वारा अब तक की जांच के दौरान तीन मामलों में chhavi ranjan की संलिप्तता पाई गई है।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।